ये गड़ी मार्केट के अंदर कम्पीट करती है हुंड़ी आई 20, टाटा, एल्ट्रोज, मारूती बलेनो और होंडा की जैज के साथ में आले में टोटा के लेंज आगी नेक्स जनरेशन हो इंडियन मार्केट के लोंच हुई है आज इस वीडियो में हम डिटेल के अंदर बात करने वाले नेक्स जनरेशन के लेंज आगी और ट्वेली फोर मनी मोडल एस के अंदर कमपनी आपको कौन-कौनशे नए फिचर परवाइड करवाती है साथ ही एक comparison वीडियो भी रहने वाली है कि इस segment के अदर कौन-कौन सी गाड़ी है आपको कितना engine specification प्रवाइड करवाती है कितनी वो आपको mileage प्रवाइड करवाती है साथ ही इनकी कौन-कौन सी on-road price है उनकी भी detailed के अंदर इस वीडियो में मैं बात करने वाला आप यावन के एक और वीडियो में आपका स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं एस model के front profile की बात करें तो यहाँ पे आपको projector based halogen headlam मिलते है LED विगेरा का option आपको इस model के अंदर प्रवाइड नहीं करवाया जाता है तो यहाँ पे आप fog lamp पे वो as and accessories लगवा सकते हैं आपको दो प्रकार के fog lamp पे वो company provide करवा कि देती है पहले आपके halogen के अंदर दूसरे आपके top model वाले LED के अंदर भी provide करवाती है यह आपकी choice की उपर है कि आप कौनशे fog lamp लगवाना पसंद करेंगे अगर आपके light है वो halogen है तो आप halogen वाले fog lamp लगवाई है जो आपको 4000 रुपे की price के अंदर पड़ेंगे अगर आपके पास top model से नीचे वाला model है उसके अंदर आपको company LED headlight provide करवाती है तो आप LED वाले fog lamp लगवाई है जिनकी price 6000 रुपे रहती है अब S model के side profile की बात करेंगे यहाँ पे आपको body color door handle मिलने वाले है chrome वागिर आपको नहीं मिलेंगे लेगिन as an accessories आप 1000 रुपे की price के अंदर आप 4 door handle वो आप chrome के अंदर भी लगवा सकते है यहाँ पे आपको door window garnish या वो भी top model वाली नहीं मिलने वाली है नहीं आपको UV cut glass मिल आपकी still रहने वाले हैं लेकिन आपको as an accessories आपको wheel cover हो जुरूर प्रवाइड करवा के देगी side gear और ORBM पे आपके time indicator में लेंगे यहाँ पी आपको 360 degree camera की housing वागेरा वो नहीं मिलने माली है और top model का feature आपको top model के अंदर मिलेगा अब S model के rear profile की बात करेंदे इसके अंदर 3-4 इसी चीज है जो personally मुझे काफी ज्यादा पसंद आई जो आपको company is model के अंदर भी प्रवाइड गरवारी है सबसे पहले बात करें तो यहाँ पी आपको top model वाले LED टेल्लेम मिल जाते हैं यही same tail lamp आपको top model के अंदर भी देखने मिलते हैं और company आपको S model के अंदर भी प्रव प्रवाइड करवारी है जो काफी ज्यादा अच्छा फीचर एक फीचर है वह आप मिसिंग करेंगे कि आपको top model के अंदर भूट पे आपको chrome garnish मिलती है वह आपको इस model के अंदर company है वह नहीं प्रवाइड करवारी है लेकिन आप एक से 2000 पे प्रैज के अंदर टोटा डिलर प्रवाइड करवाती है जो 85 VSP की पावर और 113 Nm का टोर्क आपको जनेट करके देता है जो सिर्फ आपको 5-speed manual transmission के अंदर मिलती है मिलता है जो सिर्फ आपको 5-speed manual transmission के अंदर मिलता है अगेन इसके mileage के बात करें दिए आपको 11.05 kmpl की mileage निकाल के देता है लेकिन नमर के राइवल की बात करें दिए यहाँ पे आपकी Hyundai i20 आती है जिसके अंदर company आपको 1.2 लिटर का 4-cylinder 1177 CC का petrol engine परवाइड करवाती है इसके mileage के बात करें दिए आपको 22.35 kmpl की mileage निकाल के देगा manual transmission के अंदर में CVT के बात करें दिए आपको 11.65 kmpl की mileage निकाल के देपाएगा अब इसके तीसरी राइवल की बात करें दिए आपको मरती सुच की ब्लेनों आती है जिसके अंदर आपको company 1.2 लिटर का dual Z dual VVT 1177 CC क 4-cylinder petrol engine मिलता है जो 89BHV power और 113 Nm का torque आपको generate करके देता है अगेन यह आपको 2 transmission के अंदर company provide करवाते है अगेन manual transmission की बात करें दिए आपको 22.35 kmpl की mileage निकाल के देगा साथी AMT option की बात करें दिए यहापको 22.94 kmpl की mileage निकाल के देपाता है एस model की interior के अंदर तो यहापको company बूट के अंदर parcel tray वो S model से provide करवाना start कर देती है साथी आपको 60-40 seat split का तो option नहीं मिल पाता लेकिन आपको bench fold का option है वो मिल जाता है जिसके अंदर आपको boot है वो काफी जादा बढ़ जाता है ताथी इसके अंदर आपको 318L का boot space है वो मिल जाता है ताथी आगे कि और आप की अपनी गाड़ी से रेलेट काफी जादा सेटिंग से वो आप चेंज कर सकते हैं सेंटर के अंदर आपको बड़ा सा touch screen मिल जाता है जो base model के अंदर भी company परवाइड करवारी है जो काफी जादा अच्छी बात है लिचे के और आपको automatic AC मिल जाती है जो company इस model के अंदर भी परवाइड करवारी है जो काफी जादा अच्छी बात है no doubt आपको rear second row के अंदर आपको कोई भी ACVN से वो देखने हो नहीं मिलते हैं जो एक थोड़ा सा dispointing हो जाता है कई बार suffocation ज्यादा हो जाती है company को दे देने चाहिए थे second row के seats की बात करें तो आपको fabric seats से वहीं मिलन मिलने वाले है अगें यह आपकी black और base के combination के अंदर रहेंगे साथी rear seats पे आपको adjustable headrest वो नहीं मिलेंगे जबकि front seat पे आपको adjustable headrest वो मिलने वाले है driver side के door के बात करें दिया पे आपको four speaker music system मिलने वाला है tutor वेकर आपको इस model के अंदर company नहीं प्रवाइड करवाएगी साथी आपको one liter bottle holder और magazine pocket वो दी गई है साथी आपको उपर के और armrest पे आपको fabric cushioning में वो मिल जाती है जबकि when top model के अंदर company आपको leather cushioning में वो प्रवाइड करवाती है अगें center console की बात करें दिया पे आपको top model वाली जो armrest पे प्रवाइड नहीं करवाए जाती है लेकिन as and accessories 3-4000 पे की price के अंदर आप जरूर है वो लगवा सकते है साथी second row के अंदर आपको company 12W का power socket प्रवाइड करवा रही है जो काफे ज़्याद अच्छा feature है जिक भी top model के अंदर आपको smart USB charger है वो प्रवाइड करवा चाते है तो यह ते गलेंजा S model के feature और specification की आपको कौन-कौन से company S model के अंदर feature प्रवाइड करवाती है बात करें गलेंजा S model के on-road price की साथ ही इसकी जो rival है उसकी बी on-road price के बारे में हम जिकर करने वाले है अगर आप भी कोई नहीं गाड़ी लेना चाते है फिर आप किसी गाड़ी manual transmission के on-road price के बारे में बात करें दिए आपको 8,19,34 रुपे की बढ़ेगी जिबकि automatic के अंदर ये 8,74,314 रुपे की on-road price रहने वाली है अब इसी की rival मारुती बलेनो delta model के on-road price के बारे में बात करें तो अगर ये भी delta model आपको 2 transmission के अंदर मिलता है सबसे पहले manual transmission के on-road price के बारे में बात करें दिए आपको 8,8,505 रुपी का पड़ता है जिबकि AMT option आपको 8,63,400 रुपे on-road price रहने वा पड़ता है अब second model की rival i20 sports model की on-road price के बारे में बात करें तो manual transmission के अंदर ये गाड़ी आपको 8,64,336 रुपे की बढ़ती है वाइज के diesel के manual transmission के पारे में बा अब बात करें इसकी most popular Tata Altros के XM variant के अंदर आपको company है वो on-road price क्या-क्या प्रवाइड करवाती है तो XM variant के manual transmission के पारे में बात करें तो 7,89,50 रुपे का पड़ता है जिबकि DCT option के अंदर यही model आपको 9,8,60 रुपे का पड़ता है साथी Glynja के rivals की on-road price यह आप अपनी screen क पर देख सकते हैं डिटेल के अंदर मैंने इसके अंदर आपको अलग-अलग option के अंदर वो प्राइज अविलेबल क्राई भी है साथी अगर आपकी इंडियान ओटों को पर निश्ची से related कोई query है या फिर आप नहीं गाड़ी लेना चाहते हैं तो मेरी किसी वीडियो के अंदर कमेंट के अंदर डालिए मैं टैली वीडियो गना दाऊं तो इसी परकार से कमेंट समयल करके आपका सवाल का जिवाब दू जिए धन्नेवाद